या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्री अर्थात नौरातें इन नौरातों और दस दिनों के दौरान देवी के अलग-अलग नौरूपों की पूजा की जाती है नौरात्र में आठमे दिन यानी अश्टमी थी महागौरी शक्ति की पूजा को समर्पित है नाम से ही प्रकट है के इनका रूप पूर्णता गौरवर्ण है इनकी उपमा शंक, चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है शुपुराण के अनुसार महागौरी को आठ साल की उम्र में ही अपने पूर जन की घटनाओं का आभास हो गया था इसलिए उन्होंने आठ साल की उम्र से ही भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए तपस्या शुरू कर दी थी इसलिए अश्टमी के दिन महागौरी का पूजन करने का विधान है इस दिन मा की पूजा में दुरगा सप्षती के मध्यम चरित्र का पाठ करना विशेश भलदाई होता है मागौरी के सभी आभूशन और वस्त्र श्वेत हैं इसलिए उन्हें श्वेतांबर धरा कहा गया है चार भुजाएं हैं और वाहन वर्शब है इसलिए वर्शार रूठा भी कहा गया है उनको माता महागौरी की पूरी मुद्रा बहुत शान्थ है पति रूप में श्व को प्राप्त करने के लिए महागौरी ने कठोर तपस्या की थी इसी वज़ा से उनका शरीर काला पढ़ गया था लेकिन तपस्या से प्रसंद होकर भगवान श्व ने उनके शरीर को गंगा के मा महागौरी को शिवा भी कहा जाता है इनके एक हाथ में दुर्गा शक्ति का प्रतीक त्रशूल है तो दूसरे हाथ में भगवान शिव का प्रतीक डमरू है अपने सांसारिक रूप में महागौरी उज्वल्ड कोमल श्वेत वर्णी और श्वेत वस्त्रधारी और चतुर बोजा हैं उनके एक हाथ में त्रशूल और दूसरे हाथ में डमरू है तो तीसरा हाथ वर मुद्रा में है और चौथा हाथ एक ग्रहस्त महिला की शक्ति को दर्शाता है महागौरी को गायन और संगीत बेहत पसंद है इनके समस्त आभूशन आदवी श्वेत हैं महागौरी की उपासना से पूर्व संचित पाप नश्ठ हो जाते हैं माता महागौरी के बारे में कई कथाएं प्रचलित हैं एक कथा के अनुसार मा महागौरी ने देवी पार्वती रूप में भगवान श्व को पती रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी एक बार भगवान भोले नात ने पार्वती जी को देख कर कुछ कहा जिससे उनका मन आहत होता है और पार्वती जी तपस्या में लीन हो जाती हैं इस प्रकार वर्षु तक कठोर तपस्या करने पर जब पार्वती जी नहीं आती हैं तो पार्वती को खोशते हुए भगवा उनके पास पहुंचते हैं, वहां पहुचकर उन्होंने देखा कि पार्वती जी उनका रंग अत्यनत ओचपूर्ण है, उनकी छटा चांदनी के समान, श्वेत और कुंद के फूल के समान धवल दिखाई पड़ रही है, उनके वस्त्र आभूशन से प्रसंद होकर देवी उमा को गौरवन का वो वर्दान देते हैं, महागवरी रूप में देवी करुणा मई, स्नेह मई, शांत और म्रदल देखती हैं, महागवरी से सम्मंदित एक अन्यक अथा भी प्रचलित है, जिसके अनुसार एक सिंग का भी भूखा था, वो भोजन की तलाश में वहां पहुचा जहां देवी उमा तपस्या कर रही थी, देवी को देखकर सिंग की भूख बढ़ गई, परंतो वो देवी के तपस्या से उठने का इंतजार करते हुए वहीं बैठ गया, इस इंतजार में वो काफी कमजोर हो गया, देवी जब तपस्या उठी, तो सिंग की दशा देखकर उन्हें उस पर बहुत दया आई, और मा उसे अपनी सवारी बना लेती हैं, क्योंकि एक प्रकार से उसने भी तपस्या की थी, इसलिए देवी गवरी का वहन बैल और सिंग दोनों ही हैं, महा गवरी अमोग फल दाए नहीं हैं, इनकी पूजा से भक्तों के तमाम कलुष पूर्व संचित पाप भी नश्ठ हो जाते हैं, महा गवरी का पूजन, अर्चन, उपासना, आराधना कल्यानकारी है, इनकी क्रपा से अलोकिक सिध्धियां भी प्राप्त होती हैं, अब हम आपको बता रहे हैं माता आदिशक्त की सहायक शक्तियों के बारे में, ये शक्ति के अंतकाल में ये मातर का शक्तियां वापस माँ आदिशक्त में पुना विलीन हो जाती हैं, और सिर्फ माँ आदिशक्त ही बचती हैं, फिर से पुनर निर्मान के लिए, 64 योगनियां समय समय पर माता दुर्गा के सहायक शक्तियों के रूप में काम करती हैं, और दूसरे दिशकूर से देखा जाए, तो ये मातर का शक्तियां तंत्र भाव और शक्तियों से परिपूरित हैं, और मुक्यता तंत्र ग्यानियों के लिए प्रमुख आकरशन का हुए माता ने यह आवतार लिए थे यह भी माना जाता है कि यह सभी माता पार्वती की सक्यां हैं इन 64 देवियों में से 10 महा विद्याइं हैं और सिद्ध विद्याओं की भी गढ़ना की जाती है यह सभी आद्या शक्ति काली के ही भिन भिन आवतारी अंश हैं। ये भी कहा जाता है कि समस्त योगनियों का संबंध मुख्यताह काली कुल से हैं और ये सभी तंत्र और योग विद्या से घनिश्ट संबंध रगती हैं। समस्त योगनिया अलोकिक शक्तियों से संपन हैं। प्रमक रूप से आठ योगनिया हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं। बहुरूप तारा, नर्मदा, यमुना, शान्त, वारुनी, श्रिमंकरी, एंद्री, वाराही, रण वीरा, वानर मुखी, वैश्लमी, काल रात्री, वैध्य रूपा, चर्चिका, बेतली, छिन मस्तिका, व्रश वाहन, जौला कामिनी, घटवार, कराकाली, सरस्वती, बिरूपा, कौवेरी, भलुका, नार सिंही, बिरजा, पिक्तान्ना, महालक्ष्मी, कौमारी, महामाया, रति, करकरी, सरपरश्य, यक्षणी, विनायकी, विंध्यवासिनी, वीर कौमारी, महेश्वरी, अंबिका, कामिनी, घटाबरी, स्तुधी, काली, उमा, नाराइनी, समुद्र, ब्रह्मिनी, जाला मुखी, किसी भी प्रकार की मनुकामना को पूर्ण करने के लिए, इनकी साधना की जाती है, ये विधान शीघर भलदायक है, 64 योगनियों के भारत में चार प्रमुक मंदिर हैं, दो ओडिशा में और दो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में एक मुरैना जिले के थाना अरिठावरा काला में, ग्राम मितावली में है, इसे एकंतेश्वर महादयो मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, इसके अलावा एक दूसरा मंदिर खजुराहों में इस्तित है, आज हमने देवी मा के अश्टम सरूप, माता महागोरी और 64 योगनियों के बारे में चर्चा की, अगली कड़ी में हम बात करेंगे, नव दुरगा के नवम सरूप, मा सिद्धिदात्री की, और बताएंगे क् होती है, नो दिनों तक दुरगा पूचा, यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप से अनुरूद है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कॉमेंट्स भी दें, धन्यवाद, देवी मा की किरपा आप पर सदयों ब